घर बनाने के लिए Plinth beam की ज़रूरत पड़ती है और उसमें फाउंडेशन के साथ Plinth beam कितने पे देना है, कितना साइज का देना है, आज इन्हीं बातों पे हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहली चीज़ है कि जब आपको ग्राउंड फ्लोर से first floor, second floor, third floor, number of floors आपको जितने भी बनाने हैं, डिपेंड करता है कि उसकी प्रॉपर्टी क्या है, Column टू Column डिस्टेंस कितनी है, स्पैन लेंथ कितनी है, क्या इसमें बियरिंग देनी है या सिर्फ आपको फ्रेम स्ट्रक्चर आरसीसी वर्क ही करना है। छोटे प्रोजेक्ट जितने गांव घर में और एक सिंपली पर्सनल घर बनाने में पड़ती है तो वहाँ पे उतने एफिशिएंसी और उतना ज़्यादा डिटेलिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती है जो एक कमर्शियल प्रोजेक्ट में होती है। लेकिन फिर भी एक रेसिडेंशियल में भी जी प्लस टू बनाना है तो उसमें कितने एम एम के सरिया चलेगा और क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। तो सबसे पहले शुरू करते हैं कि एक प्रोजेक्ट अगर देखें तो मेरे पास एक सिंपली प्रोजेक्ट है, उसे ये टेक्ला स्ट्रक्चर सॉफ्टवेयर पे हम लोग स्ट्रक्चर का डिटेल करते हैं। तो एक हमने बनाया है जिसका स्ट्रक्चर डिटेलिंग आपको बताते हैं। ये जी प्लस थ्री का प्लान है, क्योंकि उन्हें जी प्लस टू बनाना है और स्ट्रक्चर डिटेल्स हमें दो फ्लोर एक्स्ट्रा लेके चलने पड़ते हैं। तो जैसे ही ओपन होता है आपको दिखाते हैं कि कैसे इसका स्ट्रक्चर डिटेल्स होता है। तो ये आ गया इसका पूरा आपका स्ट्रक्चर का थ्री डी व्यू। अभी देख सकते हैं ये हमारा बेस फाउंडेशन बेस है, उसके ऊपर आएंगे तो ये हमारा ग्राउंड लेवल बीम है, जस्ट इसके ऊपर ये हमारा Plinth वर्क है। तो हमें यही देखना है कि इस ग्राउंड लेवल बीम की जो डायमेंशंस और जो स्पेसिफिकेशंस हैं, जितने पैरामीटर्स आपने यूज किए होंगे, चूँकि छोटे मकान में अर्थक्वेक, वाइंड लोड, इन सभी पैरामीटर्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है। वो हाई राइज बिल्डिंग में उतने पैरामीटर्स आपको अर्थक्वेक रेजिस्टिंग सारा चीज़ डिटेल्स देना पड़ेगा। तो सबसे पहला कर, काम करना है कि एनालाइज में आइए, उसके बाद एनालाइज ऑल स्टैटिक चेक कर लीजिए कि कौन सा फ्रेम स्ट्रक्चर आपका फेल कर रहा है या कौन सा स्ट्रक्चर आपका डिटेलिंग वर्क हो रहा है। ये रहा आपका, तो ये आपका फेल स्ट्रक्चर दिखा रहा है। तो इतना फेल रहता नहीं है, ये सॉफ्टवेयर का है, चूँकि इसमें हमने अर्थक्वेक और वाइंड लोड का उतना जो कॉम्बिनेशन है वो चीज़ दिखाया नहीं। तो चल चलिए आपको दिखाते हैं वन बाय वन करके कि कहाँ पे इसका जो स्ट्रक्चर है वो डिटेल्स में रखना है। तो सबसे पहले अगर बात कर लेते हैं ग्राउंड लेवल की ही बात कर लें, इसका आप डिज़ाइन मेंबर देख लीजिए, स्टैटिक है, चेक मेंबर, उसके बाद इसकी प्रॉपर्टी आती है जनरेट ड्राइंग। जनरेट ड्राइंग करेंगे तो आपका इसका डिटेल्स आपको पता चल जाएगा कि कहाँ पे क्या चीज़ बना हुआ है। ये रहा, जैसे ही फाइल ओपन हुआ देख सकते हैं आपको कितना एम एम का बार कितना आपको लग रहा है। ये टोटल बीम का स्पैन वर्क है आपका जो घूम के आया था, तो ये स्पैन की लेंथ देख सकते हैं यहाँ पे 3.898 मीटर है और इसमें सरिया लगना है। टॉप का बार्स जो है टू टी ट्वेल्व, ये बारह एम एम का है। ये ज़्यादा डिटेल्स में आने के बाद यहाँ पे ground level one beam one A section का, इसका स्पैन लेंथ छोटा होने के कारण ये सोलह एम एम का ए ए साइड में दो हमारा सोलह एम एम लगेगा, बी बी साइड में बारह एम एम का दो सरिया लगेगा। सी साइड का ये स्टीरअप की बात कर रही है, तो स्टीरअप आठ एम एम का सौ एम एम लिंक जो है प्रोवाइड करना है। उसके बाद आ जाता है कि जब आपको यहाँ पे आरसीसी का वर्क करना है, जैसे ही बीम की आपने रेनफोर्समेंट डाल दिया उसके बाद होती है उसकी कास्टिंग की। तो कास्टिंग से पहले आपको चेक करना है कि जब आप शटरिंग करें तो शटरिंग करते वक्त इस तरह की चीज़ें गलत ना होनी चाहिए। जहाँ पे आपके जहाँ जंक्शन बन रहे हैं, एक Column के चारों तरफ बीम अगर घूम रहा है तो वो एक जंक्शन कहलाता है। उस जंक्शन पे आपका स्मूथ सरफेस मिलना चाहिए। अगर नहीं मिल रहा है तो ये आपके कारीगर जो है गड़बड़ करेंगे। उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं कि कैसे Plinth वर्क का सबसे फर्स्ट लेयर निकालना है। तो फर्स्ट लेयर निकालने से पहले आपको ध्यान देना है कि इसकी जो कॉम्बिनेशन रेशियो है वो रेशियो आपको रखना है one ratio two ratio three या one ratio one point five ratio three M twenty grade का आपको रखना ही रखना है minimum, क्योंकि अब उस तरह की चीज़ें रही नहीं कि आपको अगर काम करवाना है तो वहाँ पे आप वन एक चार इस तरह की जो गांव घर में करते थे अब वैसा नहीं रखना है, क्योंकि वाइब्रेशन और शॉकिंग जो है वेव वो बढ़ते ही जा रहा है। तो कोशिश करिए कि आप अपना ग्रेड सही रखिए, वाटर सीमेंट रेशियो सही रखिए, उसमें जो लिक्विड है लिक्विड सही डालिए, वो 101 नंबर लिक्विड आता है वो भी अच्छे से डालिए, तब जाके आपका घर अच्छे से Plinth वर्क होगा। अगर ये वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लोगों के पास इस चैनल को, इस जानकारी को भेजिए।
फिलिंग करि लेब एकरा। छड़ देखा हँ तऽ फिलिंग करि लेब एक एक तीन के मसाला बना के।
और अगर आपको घर का नक्शा बनवाना है, ढंग से बनवाना है, स्ट्रक्चर डिटेल्स के साथ वर्क करना है, तो आप दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारी टीम आपको पूरी हेल्प करेगी। और ख़ास करके अगर कुछ पूछना है तो वो भी थोड़ा पेड सर्विस है। अगर आपको Audio Call लेना है तो पाँच सौ रुपया है, Video Call में आना है तो ग्यारह सौ रुपया फीस है।
सब जगह देखै छियै टूटल फूटल हैत।
वास्तु कंसल्टेंसी लेनी है तो minimum, minimum चार्ज ग्यारह हज़ार है और एवं वो ज़्यादा हो सकती है आपके उस हिसाब से कि आपका कमर्शियल प्रोजेक्ट है या रेसिडेंशियल है।
एक रंग फट्टा नहि बैठबै आँय सूता सूता फट्टा नहि बैठबै
तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।
कनि ध्यान से ई सब करियौ।